जय हिंद दोस्तों SSC GD के अभ्यर्थी के लिए और एक खुशखबरी निकल के सामने आ रही है जो भी बच्चे दोस्तों SSC GD का फ़िज़िकल फेल हो चुके हैं, जैसे कि दोस्तों कोई रनिंग में फेल हुआ है, कोई हाइट में फेल हुआ है, कोई चेस्ट में फेल हुआ है, तो जो बच्चे रनिंग में फेल हुए उनका तो भाई कुछ नहीं हो सकता, लेकिन जो भी बच्चे चेस्ट में या दोस्तों हाइट में ज़बरदस्ती भगा दिए गए, जिन लोग का ऑलरेडी वन सेंटीमीटर हाइट था, जिन लोग का चेस्ट था, उन लोग के लिए और एक मौका निकल के सामने आ रहा है। क्योंकि कुछ बच्चों को दोस्तों हाइट और चेस्ट में निकाल दिया गया था, लेकिन दोबारा उन बच्चों ने अपील किया, जिसके तहत दोस्तों को दोबारा हाइट मेज़रमेंट और चेस्ट के लिए बुलाया जा रहा है। न्यू डेट भी आ चुका है, ईमेल में डायरेक्ट मेल कर दिया गया है। तो अब दोस्तों आपको ये दोबारा मौका कैसे मिल सकता है, उसकी ए टू जेड पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ। एंड दोबारा आप अपील कैसे कर सकते हो इस चीज के लिए। तो सबसे पहले दोस्तों अपील करने के लिए आपको लिखना पड़ेगा एप्लीकेशन। एप्लीकेशन मैं लिख के ले आया हूँ ऑलरेडी और आपको सब कुछ बता दूँगा, कोई भी आपको दिक्कत नहीं। जो इस बच्चों को जो न्यू डेट मिला हुआ है आपको भी ये डेट मिल सकता है। अपील करने का दोस्तों कैसे लिखना है आपको एप्लीकेशन, तो इस बच्चे ने जिस टाइप का एप्लीकेशन लिखा था उसी टाइप का दोस्तों मैं एप्लीकेशन लिख के आया हूँ। ये एप्लीकेशन मेरे टेलीग्राम चैनल पर भी आपको मिल जाएगा, मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दूँगा। अब वहां से दोस्तों देख के कॉपी करके भी दोस्तों लिख सकते हो और अपील कर सकते हो। शायद अगर आपको नया डेट मिल जाए तो दोस्तों आपका भी सिलेक्शन हो जाए, बहुत सारे बच्चों का हुआ है तो आपका भी हो जाए। तो सबसे पहले एप्लीकेशन यहाँ पे देख सकते हैं आपको एप्लीकेशन में दोस्तों क्या लिखना है। तो देखिए सबसे पहले आपको लिखना है सेवा में, ऊपर में, ठीक है, सेवा में भर्ती सीन अधिकारी महोदय, ठीक है, आपका जो भी एरिया में है, ठीक है, भेल आप लिख सकते हो, जो भी हुआ बीएचएल लिख के आप जो भी आपका एरिया है, मैंने वहां पे उड़ीसा दिया हुआ है, ठीक है, उड़ीसा राउरकेला दिया हुआ है। उसके बाद आपको नीचे में लिखना है विषय, हुआ विषय में क्या है, पीएसटी दक्षता परीक्षा से मैं संतुष्ट ना होने के कारण दोबारा शारीरिक दक्षता परीक्षा तिथि दोबारा प्राप्त करने के तहत आवेदन पत्र, ये आपको लिखना है, वहां पे देख सकते हैं आप। उसके बाद आपको लिखना है नीचे पे महोदय, श्रीनय निवेदन है कि मैं, आपका जो भी नाम है लिख देना, मैंने यहाँ पे अपना नाम लिखा हुआ है, मैं Sourav Mishra, रोल नंबर ये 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 है, श्रीमान मैं शारीरिक दक्षता परीक्षा दिनकार, आपका जो भी परीक्षा का डेट हो यहाँ पे आप देख सकते हैं, वहां पे आप डेट डाल दीजिएगा, को हुआ था। श्रीमान मुझे लंबाई मापने में, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, मुझे लंबाई मापने में फेल किया गया था जिससे मैं संतुष्ट नहीं हूं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, आपको ऐसे ही लिखना है, जिससे मैं संतुष्ट नहीं हूं, इसीलिए मैं दोबारा पीएसटी हाइट, ठीक है, देना चाहता हूं। अतः आपसे निम्न निवेदन है कि मुझे दोबारा पीएसटी परीक्षा तिथि देने की कृपा करें। आपको ऐसे लिखना है। उसके बाद नीचे में लिखना है, इस काम के लिए मैं आपका हमेशा आभारी रहूंगा। देखिए मैंने ऐसे ही लिखा हुआ है यहाँ पे, सेम यहाँ पे देख सकते हैं, आभारी रहूंगा। जो कि नहीं पढ़ पाएंगे तो भाई मेरा राइटिंग नहीं पढ़ पाएंगे तो उन सब के लिए काम आएगा, ऐसे ही, ठीक है। उसके बाद नीचे लिख देना है धन्यवाद। उसके बाद आपको अपना दिन का लिख देना है। उसके बाद आपको लिख देना है अपना नाम, उसके बाद रोल नंबर, उसके बाद आपको मोबाइल नंबर एंड then दोस्तों ईमेल आईडी लिखना है। सेम दोस्तों इसी पैटर्न में आपको लिखना है। और लिखने के बाद आपको क्या करना है, तो आपको इस मेल में, देखिए यहाँ पे मेल भी मैंने यहाँ पे डाल दिया, इस मेल में आपको मेल कर देना है।
यहाँ पे दोस्तों मेल करने के बाद अगर दोस्तों आपका किस्मत अच्छा रहा तो आपको दोबारा भी मौका मिल सकता है पीडी पीएसटी और हाइट के लिए, बहुत बच्चों को मिल भी रहा है तो आपको भी ज़रूर मिलेगा। तो एक बार अपील करने में क्या दिक्कत है, अपील आप कर देना। अगर आपका हाइट है 170 सेंटीमीटर, आपका चेस्ट है, आप फुला पा रहे हो, नहीं भी तो डायमंड पुशअप साला दो दिन मारने से तो चेस्ट फूल जाता है, फुला के आपको जिसको चेस्ट में हाइट में ज़बरदस्ती निकाला उन सबके लिए और एक मौका है, आप अपील करो। कोर्ट में केस करने से बहुत ही झोल झपाटा है, उससे अच्छा है कि दोस्तों आप अपील करके देखो, शायद दोस्तों अगर न्यू चांस आपको मिल जाए तो आपका बहुत अच्छा है। जिन बच्चों को भाई मिल रहा है आराम से आप चलो। एप्लीकेशन मैंने लिख दिया है, सेम ये एप्लीकेशन मैं अपने टेलीग्राम पे भी डाल रहा हूँ। टेलीग्राम से भाई आप जाके डाउनलोड करके भाई देख लो पैटर्न। आज से क्या होगा, आपको पूरा पूरी दोस्तों मदद हो जाएगा। जिस टाइप का दोस्तों एप्लीकेशन लिखा हुआ है, बच्चों ने ऑलरेडी मेल किया हुआ है लिख के, जिन लोगों को डेट मिला हुआ है नहीं, उन लोगों ने जैसे लिखा था सेम दोस्तों मैंने भी वैसे ही लिखा हुआ है, मैंने कुछ भी चेंज नहीं किया है। और एप्लीकेशन मैंने आप ही लोगों के लिए लिखा था कि बहुत सारे ऐसे बच्चे जिनको एप्लीकेशन लिखने नहीं आएगा तो उन लोगों की मदद हो जाएगी, इसीलिए मैंने ये एप्लीकेशन लिखा था। तो आप भी जाके भाई फटाफट एप्लीकेशन लिख के फटाफट भेजो, ठीक है। और इसमें आपको जिन बच्चों को भी जबरदस्ती निकाला था, एसएससी न्यू मौका दे रहा है, पंद्रह तारीख लास्ट डेट है अपील करने का, तो जाके अपील करो मेरे दोस्त, मौका मिलेगा तो चौका मारने से पीछे मत हटना। आपका भाई आपके साथ है तो फिर फिक्र ही क्या बात है। अगर दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और एक चीज याद रखना, देखिए, और जो बच्चे रनिंग में फेल हुए हैं उनका तो भाई कुछ नहीं हो सकता है, लेकिन एक चीज याद रखना, लाइफ में हमेशा खराब सिचुएशन आता है, उस सिचुएशन से लड़ने के लिए ताकत होनी चाहिए। देखिए ऐसा नहीं है कि एक बार अगर नौकरी नहीं हुआ तो दोबारा जिंदगी में कभी नौकरी नहीं होगा, ऐसा नहीं है। मौका हर बार मिलता है इंसान को, थोड़ी सी मेहनत करनी होती है और आपका सिलेक्शन होगा ही होगा। आपकी बार SSC GD में भी जिन बच्चों को फेल कर दिया गया था, मेरे को पता है ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जिनका हाइट ऑलरेडी है लेकिन फिर भी जबरदस्ती फेल, क्योंकि मैंने मैंने खुद देखा है भाई, सेंटर में खुद देखा है, अपनी आंखों से देखा है, जबरदस्ती, ठीक है। ऐसा हाइट है, नाप रहे हैं, बच्चा इधर देखा थोड़ा सा नीचे घसका दिए, हो गया, चल चल तेरा हाइट नहीं है, इस टाइप का होता है, ठीक है। तो उनका मोनोपोली चलता है वहां पे, ऐसा होता है कहीं कहीं कोई सेंटर में, कोई सेंटर बहुत अच्छे भी होते हैं, तो भाई वो सेंटर वालों के ऊपर है। लेकिन हाँ, आप दोबारा अपील कर सकते हो। अपील आपको ऐसा ही करना है, ईमेल एड्रेस भी मैंने यहाँ पे दे दिया, इसी ईमेल एड्रेस में भेजना है और ऐसे ही एप्लीकेशन लिख के आपको भेजना है। जिनको इंग्लिश में लिखना है, अगर इंग्लिश वाले भी कोई होंगे तो मुझे बोलना, मैं इंग्लिश में भी लिख के आपको एक और वीडियो बना दूंगा। ये हिंदी वालों के लिए है, हिंदी में आप लिख के भेज देना, ठीक है। हिंदी वालों के जल्दी रिस्पॉन्स आता है ना, इसलिए मैं हिंदी लिख के भेज देता हूँ, ठीक है। तो मैंने हिंदी में लिखा है, इंग्लिश में भी अगर आपको लिखना है तो इसको आप ट्रांसलेट करके इंग्लिश में भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, वैसा क्या है, आराम से हो जाएगा। इंग्लिश में भी अगर कुछ दिक्कत हो रहा है, कुछ बच्चों को इंग्लिश में भी लिखना है तो आप मुझे कमेंट करना, मैं इंग्लिश में भी लिख के आपके लिए वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा, ऐसा कुछ नहीं है। तो जैसे मुझे इन्फॉर्मेशन मिला, मैंने बोला फटाफट अपने सब्सक्राइबर लोग को देता हूँ कि कैसे बहुत सारे बच्चों को जबरदस्ती हाइट और चेस्ट में भगा दिया गया भाई। तो भाई मौका मिला है, जाओ अपील करो। देन दोस्तों जो भी आपको न्यू इन्फॉर्मेशन होती है SSC GD के रिगार्डिंग मैं आपको ला के देता हूँ। तो अगर इस चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने भाई को भाई फॉलो जरूर करना। कहाँ पे?
भाई फॉलो करो टेलीग्राम पे, और क्या, जाके फॉलो करो फटाफट टेलीग्राम पे। और then दोस्तों आप मुझे चाहो तो इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हो, लिंक में डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। एसएसजी के रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन होता है सब कुछ भाई प्रोवाइड कराता हूँ। एप्लीकेशन में अपने ये में भी डाल दूंगा, इंस्टाग्राम के आईडी में भी डाल दूंगा, वहां से भी आप जाके डाउनलोड कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। अगर किसी को नहीं आता है लिखने के लिए, ज्यादा दिक्कत है, तो आप वहां से भी डाउनलोड कर लेना। मैंने क्या क्या लिखा है, मेरा राइटिंग नहीं समझ में आएगा, इसलिए मैंने पढ़ के भी आपको लाइव बता दिया कि मैंने ये ये लिखा है। तो बहुत सारे ऐसे भी बच्चे ना जिनको मैं राइटिंग समझ में नहीं आएगा, इसीलिए मैंने भाई पढ़ के आपको स्पेशली बताया कि मैंने ये ये लिखा हुआ है, तो आपको परेशानी नहीं होगी भाई। और बच्चों ने जब अपील किया था, जब उनको नया डेट मिल सकता है तो आपको क्यों नहीं। तो एक बार जरूर ट्राई करने में कोई भी हर्जा नहीं है, प्लीज जाके ट्राई करिए, क्योंकि जब आदमी कोशिश करता है तभी तो यार, या तो हार होती है तो जीत होती है, क्या पता, जो होगा देखा जाएगा, होगा नहीं होगा। लेकिन हाँ, हम लोग अपील करने से पीछे क्यों हटे, हम लोग अपील करना चाहिए ना। अब मिले डेट ना मिले, बाहर में जाए उससे क्या दिक्कत है, लेकिन अपील करने से पीछे कभी नहीं हटना है। अगर अभी मौका मिला है तो अपील करो। इसलिए मैंने भाई फटाफट आप लोग के लिए बना के बता दिया, और मैंने खुद भाई लिखा हुआ है, ठीक है। राइटिंग थोड़ा सा <laughs> अलग टाइप का है बट चलेगा भाई, ठीक है। और अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो, मेरे को भाई लगता हो कि आपका भाई आपके लिए जेन्युइन काम कर रहा है, इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करा रहा है, तो भाई इस चैनल को सपोर्ट जरूर करना, अपने भाई को सपोर्ट जरूर करना, क्योंकि आपका भाई जो भी आपके लिए कंटेंट लेके आता है, जेन्युइन कंटेंट लेके आता है, और भाई इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाता हूँ। ऐसा नहीं कि फालतू में कोई लड़की नाच रही है ये सब नहीं बनाता हूँ, जो भी बनाता हूँ भाई इन्फॉर्मेटिव बताता हूँ, जिससे दोस्तों आपका बहुत ज्यादा भला होता है। तो इन्फॉर्मेटिव चैनल है, आपको पूरा पूरी दोस्तों हेल्प करता हूँ, और आपको भी मैं हमेशा इंकरेज करता हूँ कि लाइफ में कुछ करो, घर में डर के बैठने से कुछ नहीं होता है, आगे बढ़ो। हर सिचुएशन में दोस्तों अपने आप को लड़ना सीखो, लड़ो। और ऐसे बहुत सारे बच्चे जिन्होंने दोस्तों मेरा भी वीडियो देख देख के कितने बच्चे मोटिवेट भी हुए और आज बहुत अच्छा काम भी कर रहे हैं। तो कभी भी लाइफ में हार नहीं मानना, लड़ते रहना। हर सिचुएशन, हर परिस्थिति एक सीख दे के जाती है कि सिचुएशन ऐसे भी आ सकते हैं, इस सिचुएशन से हमें लड़ना कैसे है, हमें आगे बढ़ना कैसे है, और दोस्तों हमें कैसे कामयाब होना है। तो हर सिचुएशन एक सीख है हमारे लिए। प्रॉब्लम में तो सिंपल बात बताऊं भाई, बहुत एक्सक्यूज है लाइफ में कि मैं इस वजह से लाइफ में फेल हो गया, मैं इस वजह से लाइफ में सक्सेस नहीं हो पाया, लेकिन रिजल्ट उन्हीं लोग के पास होता है जिनके पास एक्सक्यूजेस नहीं होते हैं। तो एक्सक्यूज देना छोड़ दो कि मैं इस वजह से फेल हो गया, एक्सक्यूज इसलिए दो कि मैं इस वजह से पास हो पाया, मैं इस वजह से आज इतना बड़े पदवी पे जा पाया। एक्सक्यूजेस नहीं, रिजल्ट दिखाओ बस, और कुछ नहीं। और ये दोस्तों ऐसे ही लिखना है, फटाफट जाओ मैं टेलीग्राम पे जाके भाई लो और फटाफट मेल करो, ठीक है, सी I S F को। बेस्ट ऑफ लक, मिलते हैं आपको दूसरी वीडियो में ऐसे इन्फॉर्मेटिव के साथ। बोल भारत माता की जय, वंदे मातरम।